Diwali आने से महीनों पहले हम दिवाली की तैयारियां शुरू कर देते हैं। हर चीज़ में दिवाली का रेफरेंस होता है। अरे दिवाली पे अपग्रेड कर लेंगे, ये चीज़ दिवाली पे ख़रीद लेंगे, क्या पहनेंगे, कहाँ जाएंगे, किसको इनवाइट करेंगे, वगैरह वगैरह। Today is exactly two weeks before Diwali और आज मैं एक स्पेशल मिठाई बना रही थी जो मम्मी बनाती थी बचपन में। इट्स कॉल्ड गुड़ एंड आटा की पंजीरी। बस गुड़ को अच्छे से भून लेते हैं घी में और उसमें गुड़ डाल देते हैं और कुछ नट्स, एंड हो गई आपकी very healthy, delicious and nutritious मिठाई रेडी। सोचा आप लोग के साथ शेयर करूं, हो सकता है आपको भी अच्छी लगे। मुझे बहुत अच्छा लगता है ऐसे वीडियोस शूट करना और शेयर करना आप लोगों के साथ, चाहे वो कुकिंग रेसिपीज़ हों, चाहे मेरे daily vlogs हों। ऐसा लगता है कि आप लोगों से बातें कर रही हूँ while I switch on the camera. इस मिठाई को आप पंजीरी की जैसे भी खा सकते हैं या तो आप बर्फ़ी की तरह भी इसे बना सकते हैं। Okay, now it's time to upgrade my house. तो इस दिवाली मैंने डिसाइड किया है कि सारे रूम्स के मैं कर्टन्स चेंज करने वाली हूँ। So these hand block curtains I got from Seeker house. अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो देखिए कि मैं ये कहाँ से ख़रीद के लाई। बहुत अच्छी क्वालिटी है एंड रियली अफोर्डेबल। घर तो अब दुल्हन की तरह सज रहा है, बट मुझे भी सजना होगा बिकॉज आज है Karwachauth. ये हमारा सोलवा Karwachauth है एक साथ। पता ही नहीं चलता है कि वक्त कितनी जल्दी गुजर जाता है। एनीवेज, पूजा करने के बाद हमने डिसाइड किया कि हम दोनों डिनर के लिए बाहर जाएंगे। We went to a place called Palace and it was pretty nice. मैंने अपना व्रत खोला एक अच्छे से हॉट सूप के साथ। वैसे तो कहते हैं कि घर पे ही खाना बनाना चाहिए, बट किसी भी Karwachauth पे मैं घर पे खाना नहीं बनाती हूँ। एनीवेज, टू डेज लेटर मेरे घर में एक पार्टी थी, तो आज दही बल्ले बन रहे हैं और ये हर बार होता है जब भी दही बल्ले बनते हैं। मेरे बच्चों को तो सिर्फ फ्राइड भल्ले ही पसंद है, नॉट इन द दही फॉर्म। घर को भी मैंने अच्छे से क्लीन करके डेकोरेट कर लिया है because obviously this is our first Diwali party, so it has to give Diwali vibe. और घर बहुत ही सुंदर लग रहा था। Now I love this season. तो विंटर्स जा रही होती हैं और ऊपर से इतनी सारी brightness, lightning and the vibe is just amazing. बहुत सिंपल मैंने स्नैक्स बनाए हैं अपनी फ्रेंड्स के लिए, सम सैंडविचेस, केक, लड्डू, मिठाई, drinks and chai. But I am really now looking forward to have some fun night with my girlies. The party went really well and it was super fun. Everybody had a great time and we ended up a night with a lot of music and great conversation. That's not the end of it. The next day we were invited for a cards party, another Diwali party. It was super fun at my friend's house. पता नहीं पैसे जीते या हारे, but we had a great time. It was a cards party.
And finally, the day has arrived. It's Diwali today. I started up by obviously cleaning up the house. कुछ कुछ मैं decorations कर रही थी. I always like to use fresh flowers for my rangoli also, for my table decoration and little bit in and around the house area. So this is all what I did. सबसे पहले तो मैंने टेबल थोड़ा बहुत सेटअप कर दिया। ये सब तैयारियां मैं सुबह ही कर लेती हूँ ताकि मुझे रात में सिर्फ कैंडल्स जलानी पड़े। कि फ्रंट एरिया रंगोली के लिए मेरे पास इस बार कोई आइडियाज़ नहीं थे, तो मैं कुछ ट्राई कर रही हूँ। Let's see how it turns out. Of course rangoli के लिए मुझे हमेशा लक्ष्मी के पैर बनाना ही पसंद है, so I am keeping it very simple and I just took it table here because last time मैंने फ्लोर पे बनाया था and everybody wipes it. So this is how it turned out and ये था मेरा final look with some fresh petals and some flowers. Love using fresh flowers because I love the way the house smells using these fresh flowers. Anyways, my little one is helping me. I'm sure आप भी ये करते होगे कि लक्ष्मी जी के पैर right up till your mandir. So yes, he is also doing that for me. And ये tradition है जो हम काफ़ी सालों से follow करते आ रहे हैं without fail. Diwali तो मिठाई के बिना पूरी हो नहीं सकती है, तो जोमेटो से मैंने ये लड्डूज मंगवाए हैं। These are sugar free and super nutritious, but आते ही इन पे भी अटैक हो गया है। टाइम फॉर सम लंच। तो दिवाली के दिन मैं लंच बहुत सिंपल रखती हूँ, सिर्फ दाल चावल and paneer. Today I am making because you can never go wrong with paneer. बच्चे अच्छे से इसे खा भी लेते हैं and they will be full of for longer. And now it was already in the evening. मुझे डिसाइड किया कि थोड़ा सा रिफ़्रेश करूँ अपने आप को with some cup of coffee before we start the puja. So we were just chilling. It was very, very quiet afternoon. We were watching TV, having our coffee, and before we knew, it was already 6:30 and time for our final puja. So आइए आपको मिलाती हूँ अपनी फैमिली से, my kids, my husband, my mother-in-law and my beautiful dog Phoebe. And ये है हमारा पूजा घर। क्या आपको भी ऐसा लगता है कि हर साल हम सेम चीज़ें करते हैं but yet they look very different, they feel very different? And कितनी बार भी आप ये चीज़ें दोहराएं, आप कभी भी इनसे बोर नहीं होते। जो ट्रेडिशन हमने बचपन से देखे हैं हम अभी तक उन्हें फॉलो करते हैं। That's the beauty of our culture. और मुझे तो लगता है कि life is taken a full circle for me. जैसे मैं अपनी मम्मी की हेल्प करती थी दियाज जलाने में, कैंडल लाइट करने में, following her instructions for little little things. आज मैं एक मम्मी हूँ और मेरे बच्चे मेरे लिए वो सब चीज़ें करते हैं जो मैं अपनी माँ के साथ करती थी। This is so beautiful, a festival where the family comes together.
एनीवेज, एक हैक मैं ज़रूर बताना चाहूँगी आपको diwali के लिए। अगर बालकनी में आप दियाज जलाते हैं तो these sensor diyas were a hit कि आप बालकनी के दियाज नहीं बुझेंगे चाहे कितनी भी तेज़ हवा आए। It was already time for dinner, तो आज सोच रही हूँ बहुत सिंपल कुछ बनाऊँगी। मैं पूजा के बाद ही डिनर बनाती हूँ। I am making pulao today, very simple. I have got all the cut vegetables, बस उसको मैं घी में फ्राई करूँगी, चावल डालूँगी और तैयार हो गया मेरा pulao. This is a wrap from my side. Hopefully आपसे मैं अगले हफ्ते मिलूंगी। I wish and I hope कि आप सबकी भी diwali काफ़ी अच्छी गई होगी। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा मेरा ये टॉकिंग स्टाइल व्लॉग आपको कैसा लगा। आपसे जल्द ही मिलूंगी एक बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Bye bye and happy Diwali to all of you.